प्रिय छात्रों नमस्कार। 8.2 के क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि साइन जीरो डिग्री का वैल्यू कितना होता है, 30 डिग्री का, 45 डिग्री का, 60 डिग्री का, 90 डिग्री का, इन सब का वैल्यू कितना होता है। बच्चे अक्सर कहते हैं कि मुझे याद ही नहीं होता मान। हाँ, हालांकि ये याद नहीं हो पाता है, तो मैं इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आसानी से जब याद ना हो तो हम ट्रिक की मदद से कैसे निकालेंगे इस सारणी को और याद कैसे करेंगे, वो मैं आपसे शेयर करने वाला हूं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ कोण ए है, एंगल के लिए यहाँ जीरो डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री और नब्बे डिग्री, इन सभी का वैल्यू हम याद करना आपको सिखाएंगे। सबसे पहले आपको लिखना है यहाँ पे शून्य, क्या लिखना है, जीरो से स्टार्ट करना है नंबर आपको जीरो, ओके, फिर लिखना है एक, फिर दो, फिर तीन और फिर चार, मैंने लिख दिया। अब आपको क्या करना है, सभी के बट्टे में चार लगा देना है। तो आइए लगाते हैं, सभी के बट्टे में चार, ओके, चार, चार, चार और ये चार, यहाँ भी चार रख दीजिए, मैंने रख दिया। अब आपको करना क्या है, सभी के ऊपर रूट लगा देना है। तो आइए हम रूट लगाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने रूट लगा दिया, इसके ऊपर भी रूट लगाइए और इसके ऊपर भी रूट लगाइए, ओके, सभी के ऊपर आपको लगा देना है रूट, ठीक है। यहाँ मैंने लगा दिया। ट्रिक देख लिया ना, जीरो से स्टार्ट करना है चार तक, सभी के बट्टे में चार चार लगाना है और सभी के ऊपर रूट लगा देना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जैसे कि जीरो में अगर चार से भाग देंगे तो दुनिया की कोई भी संख्या हो, अगर जीरो में भाग देते हैं तो उसका आंसर जीरो ही आता है, और जीरो का वर्गमूल निकालेंगे तो क्या होगा, जीरो ही आता है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना, ओके। मेरे पास जीरो आ गया, यानी साइन जीरो डिग्री का वैल्यू जीरो हो गया, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। एक बटा चार, अब एक का वर्गमूल, ये जो वर्गमूल, रूट का मतलब वर्गमूल ज्ञात करना, तो एक का वर्गमूल निकालेंगे तो क्या होगा, एक ही होगा, ठीक है। और नीचे चार है, चार का वर्गमूल निकालेंगे तो कितना होगा, दो होगा, तो मैं लिखा दो, यानी साइन तीस डिग्री का वैल्यू हुआ एक बटा दो। यहाँ पैंतालीस डिग्री है, ठीक है, तो इसमें देखिए दो बटा चार, तो इसमें क्या कीजिए आप, यहाँ से देखिए बारीकी से, जैसे दो बटा चार है ना, दो बटा चार, तो इसको कट कर दीजिए, दो दूनी चार हुआ, एक ऊपर जाएगा, यानी एक बटा दो आएगा, ठीक है। और रूट है तो रूट डालेंगे, ओके। और एक का वर्गमूल निकालेंगे तो एक ही होगा, और दो का वर्गमूल तो निकलेगा नहीं, इसका मतलब क्या होगा हमारे पास, रूट अंडर दो रह जाएगा, क्योंकि इसका वर्गमूल नहीं निकलेगा इसलिए ये रूट में रह जाएगा। तो एक बट्टा रूट दो आंसर आया, ठीक है। यानी साइन पैंतालीस डिग्री का value one upon root two, ये हमारे पास आ गया, ठीक है गाइस। मैं थोड़ा बारीकी से लिख देता हूँ बड़ा से। अब यहाँ देखिए रूट थ्री बटा चार है, तो इसका हम कैसे निकालेंगे सॉल्व। देखिए रूट तीन, तो यानी रूट तीन है तो तीन का वर्गमूल नहीं ज्ञात करेंगे, नहीं होगा, पूर्ण रूप से निकलेगा, तो ये रूट तीन ही रहेगा, ठीक है, मैंने लिख दिया। और बटा लगाइए, चार का वर्गमूल कितना होगा, दो होगा, तो हम लिखेंगे दो। कहने का मतलब कि साइन साठ डिग्री का वैल्यू आया रूट तीन बटा दो।
अब आपको करना क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए जैसा कि 90 डिग्री है ना, तो अब यहाँ पे देखिए चार से चार कट जाएगा तो एक बचेगा, चार एकम चार है ना। अब देखिए एक का वर्गमूल ज्ञात करेंगे तो कितना होगा, एक ही होगा, ठीक है। तो इसका मतलब साइन 90 डिग्री का वैल्यू एक आया, ठीक है। उसी तरह अब हम कॉस का वैल्यू निकालेंगे, कैसे निकालेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि इधर से स्टार्ट है ना ये नंबर, अब आपको करना है इधर से स्टार्ट करके यहाँ से लिखना स्टार्ट करना है। जैसे ये वाला संख्या यहाँ रख दो, ठीक है, यानी कॉस जीरो डिग्री का वैल्यू एक आया। अब ये वाला नंबर यहाँ रख दो, यानी पीछे से और आगे से, पीछे वाला संख्या को आगे से लिखते चलना है, ठीक है। अब ये बचा तो यहाँ आएगा रूट तीन बटा दो, यानी कॉस तीस डिग्री का वैल्यू रूट तीन बटा दो हुआ। अब ये वाला संख्या तो यहीं पे मैच कर गया तो एक बटा रूट दो हो गया, ठीक है। अब ये वाला संख्या बचा तो यहाँ जाएगा एक बटा दो, मैंने लिख दिया। अब ये जीरो है तो जीरो को यहाँ लिख दीजिए, मैंने लिख दिया और ये मान पुट हो गया, ठीक है। अब यहाँ से देखिए टेन ए का वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो आपको पता होगा प्रिय छात्रों कि टेन ए यानी टेन थीटा का सूत्र जो होता है वो होता है साइन थीटा ओके बटा में कॉस थीटा, ये सूत्र होता है। तो साइन थीटा का वैल्यू और कॉस थीटा का वैल्यू, जो साइन थीटा का वैल्यू है उसमें कॉस थीटा के वैल्यू से भाग देना है। कहने का मतलब है कि ऊपर वाले की संख्या से नीचे वाले से भाग देना है, यहाँ जितने भी ऊपर वाला संख्या है उसमें नीचे वाले संख्या से भाग देना है, ठीक है। तो आइए हम भाग देते हैं। तो प्रिय छात्रों अगर हम जीरो में एक से भाग देंगे तो क्या होगा, है ना, यानी ऊपर वाले संख्या को नीचे वाले संख्या से भाग देना है। तो जीरो में देखिए, जीरो में भाग देना आपको एक से, है ना। तो याद रखना जीरो में दुनिया की किसी भी संख्या से भाग देंगे तो हमारे पास जीरो ही आएगा, है ना। तो हमारे पास टेन जीरो डिग्री का वैल्यू जीरो आया, ठीक है। अब देखिए एक बटा दो में रूट तीन बटा दो से भाग देंगे तो क्या होगा, तो ये दो नीचे है और ये भी दो नीचे, आपस में कट जाएंगे। कैसे, वो मैं आपको क्लियर करके बता देता हूँ, ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हैं एक बटा दो में भाग देना है कितना से, तो एक बटा एक बटा सॉरी रूट तीन बटा दो से, है ना। तो बट्टा का मतलब क्या होता है, भाग होता है। जैसा कि एक बटा दो है तो एक बटा दो, और भाग को गुना में पलटेंगे तो गुना में पलटेंगे तो क्या होगा, दो ऊपर जाएगा और रूट तीन नीचे आएगा। तो ये दो से दो कटेगा तो एक हमारे पास बचेगा और नीचे क्या बचेगा, रूट तीन बचेगा, यानी एक बटा रूट तीन बचेगा, ठीक है। तो इसका मतलब जब इसमें और इस इसमें इससे भाग देंगे तो क्या है हमारे पास, एक बटा रूट तीन, तो वो हम लिखेंगे एक बटा रूट तीन। ये तो आप डायरेक्ट भी बोल सकते हैं कि दो से दो कट जाएगा तो ऊपर एक लिखेंगे और नीचे ये रूट तीन, तो रूट तीन लिख देंगे, ठीक है।
उसी तरह हमारे पास है एक बटा रूट दो से एक बटा रूट दो में भाग देंगे, तो ये जब भाग देंगे तो आपस में क्या होंगे, कट जाएंगे, तो क्या हमारे पास बचेगा, एक बचेगा, ठीक है, क्योंकि ये सेम है तो सेम सेम से भाग देंगे तो एक ही बचेगा ना, एक मरतबे कटेगा, ठीक है, तो एक आंसर आया। उसी तरह रूट तीन बटा दो से हम भाग देंगे कितना से, एक बटा दो से, जब भाग देंगे तो ये देखिए दो और दो नीचे सेम है तो दो से दो कट जाएगा, तो हमारे पास बचेगा क्या, रूट तीन और बटे एक, तो नीचे एक तो लिखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, तो रूट तीन हम डायरेक्ट लिख सकते हैं, तो मैं लिखूंगा यहाँ पे रूट तीन। ओके, अब क्या करना है, एक में जीरो से भाग देना है, यानी एक में आप करना क्या है, जीरो से। याद रखना जीरो से किसी भी संख्या में हम भाग देते हैं तो भाग नहीं लगता है, जब भाग नहीं लगेगा तो हम क्या लिखेंगे, अपरिभाषित लिखेंगे, है ना। तो आइए हम लिखते हैं अपरिभाषित, ठीक है, ये अपरिभाषित का चिन्ह है, ठीक है। आइए अब हम आगे देखते हैं। तो आगे हमारे पास है, यहाँ पे देख सकते हैं कॉसेक ए, सेक ए और कॉट ए, इन सब का मान निकालना तो बहुत आसान है। कैसे निकालेंगे, देखिए यहाँ तक आप निकालिए तो इसका मान निकालना बस चुटकियों का खेल है। आपको क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ, सिर्फ उल्टा करना है। साइन थीटा का उल्टा होता है कॉस थीटा, ठीक है, तो इसका मतलब जीरो का उल्टा करेंगे, तो जीरो का उल्टा कैसे करेंगे, है ना, तो वो देखिए जब भी आपको मैं बता दूं कि जीरो का जब भी उल्टा करें ना तो समझ जाना कि जीरो का उल्टा अपरिभाषित होता है। कैसे होता है अपरिभाषित वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। जैसे कि जीरो का उल्टा करना है ना, तो जीरो के नीचे क्या छिपा है, एक छिपा है ना, एक छिपा होता है कि नहीं, तो एक ऊपर जाएगा, उल्टा करने का मतलब एक ऊपर जाएगा, जीरो नीचे आएगा। अब जीरो से किसी भी संख्या के नीचे, मतलब जीरो से किसी भी संख्या में भाग देंगे तो क्या भाग लगेगा, नहीं लगेगा। जब नहीं लगेगा तो उसे क्या बोलेंगे, अपरिभाषित। तो यहाँ अपरिभाषित आएगा, ठीक है, ये अपरिभाषित मैंने दे दिया। ओके फ्रेंड्स, उसी तरह अब क्या करना है, जैसे साइन, साइन का उल्टा ही होता है कॉसे के, तो देखिए इसका उल्टा कर देंगे, एक बटा दो का उल्टा करेंगे तो क्या होगा, दो बटा एक, दो बटा एक होगा, तो बटा में एक लिखने की ज़रूरत ही नहीं। अब एक बटा रूट दो का उल्टा करेंगे तो क्या होगा, रूट दो बटा एक, तो हम लिखेंगे रूट दो बटा एक और नीचे एक लिखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। अब रूट तीन बटा दो है तो इसका उल्टा करेंगे तो क्या होगा, हमारे पास दो बटा रूट तीन होगा, तो हम लिखेंगे दो बटा रूट तीन, ये वैल्यू निकल रहा है फटाक से, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक है, अब एक का उल्टा करेंगे तो क्या होगा, एक ही होगा ना, क्योंकि एक के नीचे एक छिपा होता है, एक का उल्टा एक बटा एक ही होगा, तो हम डायरेक्ट लिख सकते हैं एक, एक का उल्टा क्या हुआ फ्रेंड्स, एक हुआ हमारे पास, ठीक है, मैंने लिख दिया। अब यहाँ पे देखिए सेक ए, अब सेक ए किसका, यानी कॉस ए का उल्टा सेक ए होता है, ठीक है, यानी कॉस ए का जो भी वैल्यू है ना उसको उल्टा कर देना है सेक ए में, तो एक का उल्टा यहाँ पे करेंगे तो क्या होगा, एक ही होगा, ठीक है। अब रूट अंडर यहाँ पे देख सकते हैं रूट थ्री बटा दो, इसका उल्टा करेंगे तो क्या होगा, दो ऊपर रूट तीन नीचे है, रूट तीन नीचे आएगा, ठीक है। तो दो ऊपर लिखेंगे, ओके, और रूट तीन नीचे लिखेंगे, ओके, मैंने लिख दिया, यानी दो बटा रूट तीन हुआ, ओके। अब इसी तरह हम क्या करेंगे, एक इसमें देख लीजिए, यहाँ पे एक बटा रूट दो है तो रूट दो ऊपर एक नीचे, तो रूट दो ऊपर और एक नीचे आएगा तो क्या होगा हमारे पास, रूट दो ही तो होगा, है ना। तो मैं यहाँ पे रूट दो लिख दिया, ओके फ्रेंड्स। अब इसी तरह आप देखिए एक बटा दो है, कॉस ए का वैल्यू एक बटा दो है तो सेक में क्या होगा, दो बटा एक होगा, तो दो बटा एक लिखेंगे, तो एक नीचे लिखने की ज़रूरत नहीं। अब यहाँ पे जीरो है ना, अब देखिए जीरो है तो जीरो का उल्टा करेंगे तो क्या होगा हमारे पास, जीरो का उल्टा यानी एक बटा जीरो होगा। अब एक बटा जीरो होगा तो क्या एक में जीरो से हम भाग देख सकते हैं, नहीं देख सकते हैं, तो नहीं दे सकते हैं तो क्या होगा, अपरिभाषित होगा। ये मैंने लिख दिया अपरिभाषित, ओके फ्रेंड्स। अब इसी तरह अब बात करते हैं कॉट ए का वैल्यू निकालना, तो कॉट ए क्या होगा, टेन ए का उल्टा होता है, तो जीरो का उल्टा करेंगे, है ना, जीरो का उल्टा करेंगे तो क्या होगा, एक बटा जीरो। अब एक में जीरो से भाग देंगे तो क्या भाग लगेगा, नहीं लगेगा, तो क्या होगा, अपरिभाषित होगा, तो अपरिभाषित मैंने लिख दिया। उसी तरह टेन ए, इसमें देखिए तीस डिग्री में एक बटा रूट तीन का उल्टा करेंगे तो रूट तीन बटा एक होगा, तो रूट तीन यहाँ क्या होगा, रूट तीन बटा एक, तो एक नीचे लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसी तरह अब हम क्या करेंगे, यहाँ से देख लीजिए, जैसे टेन है तो इसमें एक का उल्टा अब है तो एक का उल्टा क्या करेंगे तो एक ही होगा, एक का उल्टा एक ही होगा। रूट तीन, अब रूट तीन का उल्टा करेंगे तो क्या होगा, क्योंकि इसके नीचे एक छिपा है तो रूट तीन का उल्टा करेंगे तो एक ऊपर जाएगा, रूट तीन नीचे आएगा, क्योंकि इसके नीचे एक छिपा है तो एक ऊपर जाएगा रूट तीन नीचे आएगा, मैंने लिख दिया, ओके। अब इसी तरह अपरिभाषित का उल्टा करेंगे तो क्या होगा, सॉरी यहाँ पे है ना टेन है, तो ये यहाँ अपरिभाषित है, तो अपरिभाषित का उल्टा करेंगे तो क्या होगा, जीरो होगा। याद रखना, अगर जीरो का उल्टा करना होगा तो अपरिभाषित लिखना, और अपरिभाषित का उल्टा करना पूछे तो आपको क्या करना है, जीरो लिख देना है, यानी कॉट नब्बे डिग्री का वैल्यू जीरो हो गया, ठीक है दोस्तों। तो I hope कि यह सारणी आप समझ गए होंगे। देखिए जब अगर आप एग्जाम में होंगे, याद नहीं होगा तो आराम से यह सारणी आप ज्ञात कर सकते हैं। जैसे जीरो से पैंतालीस डिग्री तक लिख देना है, फिर आपको क्या करना है, जीरो से लेकर के चार तक बटे में चार चार लगा के रूट कर देना है। बस इस तरह इसी प्रोसेस से आप ज्ञात कर सकते हैं और आसानी से मान पुट कर सकते हैं। I hope कि यह बात आप समझ गए होंगे। दोस्तों video पसंद आए तो लाइक करना, दोस्तों को भी शेयर करना अधिक से अधिक, ताकि वो भी यह सीख सके। फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।